हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ ये बॉर्डर का डिजाइन शेयर कर रही हूं ये बहुत ही अच्छा दिखने वाला बॉर्डर है और बहुत ज़्यादा असान भी है लेगिन इसको बना के इस वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी जरूर कर देना तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना ये फ्रेंड्स दोनों साइड से एक जैसा ही दिखता है ये देखे दोनों तरफ से और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये जब हम इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में शामिल करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है ये इसको आप किसी के लिए भी उसकर सकते हैं लेडिस जैंड्स बच्चों के लिए या आपने कोई भी कुछ भी बनाना हो उस इस तरह से पकड़ना है और ऐसे सलाई पर लेते हुए इस तरह से ऐसे करके आपने फंदे डालने हैं फिर ये ऐसे करके सिंगल फंदे इसमें आपने डालने हैं सिंगल धागे से डबल धागे से फंदे नहीं डालने हैं इसमें आपने सिंगल धागे से फंदे डालने हैं तो इस तरह से ही मैं इसमें फंदे डाल लेती हूं थोड़े से फिर आपको मैं दिखाती हूं चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं यहां से तो यह देखिए हमने इस तरह से फंदे डाल लिए तो सबसे पहले हमने उल्टा फंदा स्टार्ट करना है जो हमारा यह पहला स्टिच है पहले ही हमने एक उल्टा एक सीधा पहली सलाई पे हमने एक उल्टा और एक सीधा इस तरह से लेकिन उल्टे से आपने शुरू करना है बुन्ना आपने उल्टा सीधा ही है एंड तक इस सलाई को पहली सलाई जो है वो इस तरह से हमने इसकी बुन्नी है इस उल्टा और फिर ये सीधा उल्टा सीधा इसे करके निट एंड पॉर्ल करके और लास्ट में यहां पे भी देखिए उल्टा आ गया हमारे पास न स्टार्टिंग में भी हमने उल्टे से शुरुआत की थी और एंड में भी हमारा उल्टा है तो इस तरह से अब इसकी सेकट डरो देखेगा किस तरीके से हमने बुन्नी है तो पहले फंदे को इस तरह से slip कर लेंगे, अब धागे को आगे करेंगे, एक फंदा हम यहाँ पर उल्टा वोन लेंगे, अब आप यह देखिएगा, आगे सीधा फंदा है ना, इसको हमने देख किस तरह से करना है, सिलाई को राइट साइड वाली जो आपकी निडल है, यह राइट हैंड वाली जो निडल है, उसको ऐसे करके नीचे से लेना है, और इस फंदे को हमने इस तरह से लाते हुए, ऐसे खुमाके इसको लेके आना है, अब इसको हमने ऐसे सिलाई पर लेना है, और इसको हमने सीधा बुन लेना है इस तरह से अब धागे को आगे करना है और उल्टा फंदा जो है उसको नॉमली वैसी बुनना जैसे बुनते हैं और फिर से हमने धागा पीछे करना है और ये जो सीधा फंदा है धागा पीछे कर लेंगे फिर हम सिलाई को ऐसे घुमाएंगे नीचे से और इसक को ऐसे ले आएंगे उपर को और फिर दूसरी सलाई पे इसको इस तरह से लेते हुए सीधा बुन लेंगे बस थोड़ा सा ही है और कुछ भी नहीं एक सिलाई का केल आईए बस ऐसे उल्टा बुन लिया अब धागा पीछे किया और फिर से सिलाई को ऐसे नीचे किया और इस फ अब इसको बाए हाथ की सलाई पे लेते हुए ऐसे सीधा बुन लेना है फिर धागा आगे करना है एक फंदा उल्टा बुन लेना है फिर धागा पीछे करना है सीधे फंदे को सलाई को ऐसे लेना है नीचे से देखिए और फिर उसके बाद इसको उतारा घुमा के ऐसे लिय बाए हाथ की सिलाई के साथ लेफ्ट निडल के साथ इसको ऐसे लगा के सीधा बुन लिया अग उल्टा फंदा उल्टा बुन लिया फिर धागा पीछे फिर यहां से सिलाई को ऐसे घुमाया सीधे फंदे को ऐसे उतारा फिर ऐसे गुमाते हुए ये देखिए उसी तरह से जैसे हम सीधा बुनते हैं वैसे सीधा बुन लेना है फिर आगे उल्टा फंदा ऐसे उल्टा बुन लिया फिर धादा पीछी किया सिलाई को ऐसे गुमाया सीधे फंदे को उतारा उसको आगे लेकि आए और यहाँ पर फिर से लेफ्ट एंड वार्डी नीडल के साथ उसको लगाया और इसको बुन लिया अब उल्टा फंदा उल्टा है धागे को पीछे किया आपका एस्टिच जो है उसको हमने यहाँ पर सीधा बुन लिया अब देखिए इस तरह से हमारी यह सेकिंड रो जो है वो खतम होगे अब इसकी दूसरी तरफ से आते हैं और थर्ड रो पे तो थर्ड रो पे देखिए पहले फंदे को तो हम स्लिप ही करेंगे उसके बाद धागे को हम पीछे करेंगे अब हमने उल्टा और सीधा ही बुनना है अब हमने इसमें कुछ नहीं करना देखिए एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा बस ऐसे ही हमने अब सारी सलाई को बुन लेना है अब आप चाहें तो सारे बॉर्डर को इसी तरह से बुन सकते हैं या फिर इस सलाई के बाद आप सारी सलाईयां जो हैं वो उल्टे-उल्टे की परल की आप उपर लाइने बुन सकते हैं अगर बच्छों का बना रहे हैं, तो आप अलकी लाइने भी बन सकते हैं, अगर बड़ाओं का बना रहे हैं, तो इसी तरह से आप इस बॉडर को उपर को बना सकते हैं, यह बहुत ही अच्छा लगता है, जैसे डबल बॉनाई की होती है न, बिल्कुल वैसा ही डबल बॉडर जैसा बन चाते हैं यह देखिए अब तो मैं यहां पे देखिए यहां पे कुछ सलाइयां अब उल्टी उल्टी बुनके आपको दिखाते हूं इसके उपर बस इतना सही बुनना है तीन सलाइयां इसकी बुनने के बाद अगर उल्टी सलाइयां बुनने हैं तो तीन सलाइयां बुने और उसके बाद उल्टी सलाईयां जो हैं स्टार्ट कर दें तो ही अच्छा लगेगा थोड़ा सा नीचे गोटे जैसा जैसे किनारी सी लगाते हैं बिल्कुल ऐसा लगेगा और अगर आपने यही बॉडर आगे कंटिन्यू करना है तो आपको जितनी लेंथ चाहिए उ पूर्ल वाइज इसको बुन रहे हूं सारे पर्ल की लाइन यहां पर बुन रहे हूं ऐसे तरह से बस एकी सिलाई का है यह डिसाइंन बीचमें एक सिलाई मे घिख हमारा हमर्य को भीति तो सप्षचनी होगी हमारी हमने एसी ही दो बुन लेनी तो देखिए यहां पर देखिए मैंने यह बना के रखा है इस तरह से और मैं अपने प्रोजेक्ट में भी ऐसे बनाती हूं यह देखिए ऐसे आ जाएगा यह बनके यह देखिए यहां पर इसमें भी बनाया हुआ है और यह देखिए हमारा यह देखिए तो इसको आप जरूर ट्राई करें आपको यह कैसा लगा मुझे जरूर बताएं तो अगर जरा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें तो मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही थैंक यू